ओके, तो इस क्वेश्चन में क्या गिवन है देखिए, इसने हमसे बोला है स्टेटमेंट में अगर हम बात करें तो some A are not B, ठीक है, कुछ ए आपके पास क्या नहीं है, बी नहीं है, ठीक है। उसके बाद almost B R C, almost का मतलब क्या होता है, सम, ठीक है, ऑलमोस्ट को हम सम की तरह कंसिडर करते हैं, तो some B R C, okay. उसके बाद all C R D, all C R D, ठीक है। कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो उसने हमसे कहा है कि some D are not C, कुछ डी ऐसे हैं आपके पास जो कि सी नहीं है, इसको हम कंफर्म तो बोल नहीं सकते हैं डायग्राम से, है ना, इसलिए फर्स्ट क्या हो जाएगा आपके पास, रॉन्ग हो जाएगा डाउट में। सेकंड क्या बोल रहा है कि all A can be C, सारे के सारे ए सी हो सकते हैं, तो हाँ ये चीज़ पॉसिबल है, अगर मैं बनाना चाहता तो कुछ इस तरीके से बना सकता था ना, ये आपके पास क्या है, बी है, ये आपके पास क्या है, सी है, तो अगर मैं चाहता तो यहाँ पर इस तरीके से ए बना सकता था, मतलब क्या है, अ, इसकी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। उसके बाद some C not being A is a possibility, कुछ सी के ए ना होने की पॉसिबिलिटी है, क्या इसकी संभावना है, तो ये भी आपके पास क्या है, ट्रू है, because अगर हम चाहें तो हम सारे के सारे, हम्म, सी को अगर हम देखें, सारे के सारे सी को हम ए के अंदर बना सकते हैं। कैसे, अगर मैं इस तरीके से बनाना चाहता ए, तो देखो कुछ ए सी नहीं है, मैं ये चीज़ बना सकता हूँ ना, इजंट it. तो मतलब क्या, आपके पास ये बोलना कि कुछ सी के ए ना होने की संभावना है, वो यहाँ पर देख लो ट्रू दिख रही है, ठीक है, समझ में आ गया ना। उसके बाद ऑल डी आर सी, सारे के सारे डी क्या है वो सी है, इसको भी मैं कंफर्म नहीं बोल सकता हूँ, इसलिए क्या हो जाएगा आपके पास, रॉन्ग हो जाएगा, डाउट में रॉन्ग हो जाएगा, फाइन। उसके बाद वो क्या बोलता है कि only D being A is a possibility, क्या सिर्फ डी के ए होने की संभावना है, क्या ऐसा हो सकता है? तो हाँ ऐसा हो सकता है। क्यों? क्योंकि देखो अगर मैं यहीं पर बात करूँ, मैं इसको कुछ इस तरीके से बना दूँ, बी आपके पास है, ठीक है, सी ए आपके पास है, फाइन, डी ए आपके पास है, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो मैं ए को यहाँ पर बना सकता हूँ ना, Isn't it? तो यहाँ पर मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ कि ओनली डी is a, मतलब क्या इसके होने की संभावना है, इसलिए क्या हो जाएगा आपके पास राइट हो जाएगा। अब देखो अगर मैं फर्स्ट में और फोर्थ में बात करूँ तो आपके पास सम नॉट और ऑल की बात हो रही है और दोनों आपके पास क्या डाउट में गलत थे। आपके पास एलिमेंट्स क्या है देखो सेम है, डी और सी और डी और सी की बात हो रही है और दोनों की पोजीशंस भी क्या है वो सेम है। इसका मतलब क्या है कि आपके पास फर्स्ट और फोर्थ में इधर और की कंडीशन लग जाएगी और बाकी के तीन आपके पास फॉलो होंगे, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, I hope question clear हो गया होगा। Thank you so much.